नमस्कार, मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष और आप देख रहे हैं City Post live dot com. आपके लिए देश की सबसे बड़ी खबर लेकर आया हूं। जी हां, सीबीआई और बंगाल पुलिस के बीच ठन गई है। ये पहला मामला है जब सीबीआई और स्टेट पुलिस के बीच भीषण संघर्ष की नौबत पैदा हो गई है। आपको बता दें कि राजीव कुमार police commissioner हैं कोलकाता के, और उनसे पूछताछ करने के लिए सीबीआई की टीम उनके घर पर पहुंची थी और उसको लेकर बवाल हो गया है। यानी पुलिस ने सीबीआई के जो अधिकारी पहुंचे थे वहां पर उनको गिरफ्तार कर लिया है, पुलिस उनको पकड़कर थाने ले गई है। तो ये पहला मामला है देश का जहां पर सीबीआई के अधिकारी जांच करने गए थे एक police commissioner के खिलाफ और उस police commissioner के खिलाफ जांच करने गए अधिकारियों को पुलिस के अधिकारियों ने गिरफ्तार कर लिया है। तो थाने पर पुलिस लेकर चली गई है सीबीआई अधिकारी को। और खबर यह है कि रोज वैली शारदा पोंजी घोटाले के मामले में राजीव कुमार जो police commissioner हैं कोलकाता के, उनको Examine करने सीबीआई की टीम उनके घर पहुंची थी। सीबीआई का कहना है कि उनको दो बार समन जारी किया जा चुका था पूछताछ के लिए, लेकिन जब वो नहीं आए तब उनके घर सीबीआई की टीम पहुंची है। कमिश्नर को Examine करना चाहती है, लेकिन कमिश्नर घर पर नहीं है। कमिश्नर दो दिन से लापता हैं, फरार हैं। लेकिन ममता बनर्जी खुलकर सामने आ गई हैं police commissioner के पक्ष में और उन्होंने कहा है कि सीबीआई जानबूझकर केंद्र सरकार के इशारे पर पुलिस चीफ को परेशान कर रही है। पुलिस चीफ को परेशान करके पूरे स्टेट की पुलिस को अपने दबाव में केंद्र सरकार लेना चाहती है और ममता बनर्जी ने मोर्चा खोल दिया है सीबीआई के खिलाफ। खुद ममता बनर्जी police commissioner के घर पहुंच गई है और उन्होंने कहा कि कहीं भी police commissioner फरार नहीं हुआ है, बल्कि वो छुट्टी पर गए हैं। तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि एक स्टेट की मुखिया यानी मुख्यमंत्री अपने police commissioner के बचाव में इस तरह उतर आई हैं कि उन्होंने सीबीआई के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया है। और ममता ने साफ लहजे में धमकी दी है कि अगर उनके police commissioner के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई तो संसद ठप कर देंगी। तो सवाल बहुत बड़ा है कि आखिर ममता बड़ी हैं या संविधान बड़ा है, सीबीआई को काम करने या जांच करने से किस कानून के तहत रोका जा रहा है और पुलिस ने सीबीआई अधिकारियों को किस हैसियत से हिरासत में ले लिया है, क्योंकि सीबीआई के अधिकारी तो पड़ताल करने गए थे, किसी केस को Examine करने के लिए गए थे, लेकिन उनको ही गिरफ्तार कर लिया गया है। तो बंगाल सरकार और सीबीआई आमने सामने है। सीबीआई के अधिकारियों का कहना है कि वो अपना काम कर रहे थे, दो बड़ा घोटाला हुआ है बंगाल में रोज वैली और शारदा पूंजी घोटाला, इसमें हजारों करोड़ का स्कैम हुआ है और इस स्कैम में कई राजनेताओं के नाम भी आते रहे हैं। लेकिन जब police commissioner के भूमिका पर संदेह हुआ सीबीआई को और उनको Examine करने सीबीआई की टीम उनके घर पहुंची, तो पुलिस ने ही सीबीआई के जांच करने पहुंचे अधिकारियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, उन्हें हिरासत में ले लिया, फिर बाद में गिरफ्तार कर लिया। तो पहली घटना है देश की जहां जांच करने गए सीबीआई अधिकारियों को ही स्टेट पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अब खबर यह भी है कि जो थाने की पुलिस है अब काउंटर एफआईआर तैयार कर रही है सीबीआई अधिकारियों के खिलाफ। तो अब सबसे बड़ा सवाल है कि जब दो देश की शीर्ष जांच एजेंसी के अधिकारियों को स्टेट पुलिस गिरफ्तार कर ले रही है जांच करने के क्रम में और उसे जांच से रोक रही है, तो आखिर कैसे सरकार इस विषम परिस्थिति से निपटेगी? और ममता बनर्जी अक्सर ऐसे बड़े फैसले ले लेती हैं जिससे केंद्र और राज्य की सरकार के बीच टकराहट पैदा हो जाता है। उनका स्टैंड अपने देश की सरकार से अलग हो जाता है, यानी कभी अंतर्राष्ट्रीय मामला हो तो भी और देश का मामला और राज्य का मामला हो तो भी। तो ये बहुत बड़ा मामला है। आपको एक बार फिर बता दूं कि कोलकाता के police commissioner राजीव कुमार को Examine करने गई थी सीबीआई की टीम रोज वैली और शारदा पूंजी घोटाले के मामले में, और उस दौरान पुलिस ने सीबीआई के जांच करने पहुंचे अधिकारियों को ही गिरफ्तार कर लिया है। उनको थाने में रखा गया है, उनके खिलाफ काउंटर एफआईआर पुलिस तैयार कर रही है। तो पुलिस यानी स्टेट पुलिस और सीबीआई के बीच ठन गई है। सीबीआई के दफ्तर में स्टेट पुलिस के अधिकारी तैनात हो गए हैं, यानी सीबीआई के दफ्तर को भी स्टेट पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। तो ये पहला मामला है देश का अपने तरह का, जहां पर देश की शीर्ष जांच एजेंसी के अधिकारियों को स्टेट की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो सवाल ये उठता है कि अगर कोई मामला है, सीबीआई जांच कर रही है, तो उसको अधिकार है कि वो पूछताछ कर सके जिससे जरूरत हो, और उसे पूछताछ से इस तरह से रोकना स्टेट पुलिस के लिए कहाँ तक जायज है। और वैसे में स्टेट चीफ का सीबीआई के खिलाफ उतर जाना, मोर्चा खोल देना और ये कहना कि अगर पुलिस चीफ के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो संसद ठप कर देंगी, ये बड़ा ही गंभीर मामला है। ममता बनर्जी का कहना है कि बीजेपी की सरकार जो है अपने विरोधियों को डराना धमकाना चाहती है। जिन राज्यों में उसकी सरकार नहीं है वहां के पुलिस कप्तान की गर्दन दबोचकर पुलिस फोर्स पर अपना दबदबा बढ़ाना चाहती है। तो ये बड़ा ही मामला पेचीदा हो गया है। ममता बनर्जी इसको राजनीतिक बनाने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन सीबीआई देश की एक शीर्ष जांच एजेंसी है। कभी भी कोई बड़ी वारदात होती है तो पक्ष हो या विपक्ष, सबकी मांग यही होती है कि सीबीआई जांच हो। लेकिन जब सीबीआई के अधिकारी ही जांच करने पहुंचे और स्टेट पुलिस उनको ही गिरफ्तार कर ले तो फिर जांच कौन करेगा? तो जब शीर्ष एजेंसी, जांच एजेंसी के अधिकारी ही गिरफ्तार हो जा रहे हैं, उनको स्टेट पुलिस ही गिरफ्तार कर ले रही है, तो फिर सीबीआई के अधिकारी कैसे किसी स्टेट पुलिस अधिकारी के खिलाफ जांच को आगे बढ़ाएंगे। ये बहुत बड़ा मामला है। तो जब जब रोज वैली शारदा पूंजी घोटाले से जुड़े लोगों के खिलाफ कार्रवाई होती है, ममता बनर्जी सामने आ जाती हैं, उनके बचाव में सामने उतर जाती हैं। वैसे ये पहला मामला नहीं है। ममता बनर्जी के जो समर्थक हैं, पुलिस थाने में जब गुंडागर्दी करते हैं और पुलिस पकड़ कर ले जाती है तो थाने से ममता बनर्जी उनको छुड़ा लाती हैं। तो ममता बनर्जी का तेवर शुरू से ही आक्रामक रहा है और अपने समर्थकों के लिए वो थाने तक चली जाती हैं। आज तो police commissioner के घर पर पहुंच गई हैं उनकी रक्षा के लिए, उनके बचाव के लिए। तो अब कैसे केंद्र सरकार इस मामले से निपटेगी, कैसे सीबीआई इस मामले से निपटेगी, ये बड़ा सवाल है। आगे जो भी डेवलपमेंट होगा हम सबसे पहले आपके लिए खबर लेकर आएंगे। आपको ये खबर दमदार लगे क्योंकि ये देश की सबसे बड़ी खबर है, तो इसको दोस्तों के साथ जरूर खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है। हम भरोसा दिलाते हैं कि इसी तरह से हर खबर सबसे पहले आपके लिए लेकर आते रहेंगे। नमस्कार।